नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं लेकर आया हूं आपके लिए general knowledge के 10 मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे Channel को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट आपसे और भी होगी कि अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारी इस वीडियो को शेयर भी जरूर करें। तो दोस्तों एक चीज़ आपको और बता देना चाहता हूं कि ये वीडियो केवल डिफेंस के एग्जाम्स को ध्यान में रखते हुए बनाई गई है। दोस्तों जैसा कि आप यहां पर देख रहे हैं ये सभी फोर्सेस हैं, इनका नाम लिखा हुआ है। अगर इनमें से आप किसी की भी तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपके लिए हमारा Channel भी उतनी ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि दोस्तों हम अपने Channel पर केवल डिफेंस के ही वीडियोज़ लेकर आते रहते हैं। इनके जो रिटन एग्जाम्स में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं पिछले 10 सालों में जो भी क्वेश्चंस रिपीट होते हैं हम केवल उन क्वेश्चंस के लिए ही सेलेक्ट करते हैं। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन है, भारत में एसटीडी सेवा की शुरुआत किस वर्ष हुई? ऑप्शन हैं आपके, ऑप्शन ए 1950 में, ऑप्शन बी 1955 में, ऑप्शन सी 1964 में एंड ऑप्शन डी है आपका 1960 में। तो क्वेश्चन नंबर वन का सही आंसर है ऑप्शन डी 1960 में। जी हाँ दोस्तों, भारत में एसटीडी सेवा की जो शुरुआत हुई थी वो हुई थी 1960 ईस्वी में। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं दोस्तों आपके लिए इस वीडियो में। एक एक क्वेश्चन, लास्ट का जो 10 नंबर का भी क्वेश्चन होगा वो भी आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा, क्योंकि दोस्तों ये जो क्वेश्चन हैं ये पिछले पाँच साल या दस साल में मतलब आपके जो डिफेंस के एग्जाम्स हैं उनमें रिपीट होते रहते हैं। मैं उनके ही मॉडल पेपर से उठाकर ये क्वेश्चंस लेकर आता हूं आपके लिए। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखते रहना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर टू, भारत एशिया के किस भाग का इस हिस्सा है? भारत एशिया के किस भाग का हिस्सा है? तो ऑप्शन हैं आपके उत्तरी एशिया, मध्य एशिया, दक्षिण एशिया एंड इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर टू का सही आंसर है ऑप्शन सी दक्षिणी एशिया। भारत एशिया के दक्षिणी भाग का हिस्सा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, भारत का सबसे गहरा तथा स्थलबद्ध सुरक्षित बंदरगाह कौन सा है? ऑप्शन है आपके option A Visakhapatnam, option B Paradip, option C Mumbai and option D Kandla. तो क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर होगा option A Visakhapatnam. Next question है दोस्तों हमारा question number five sorry four, Bharat का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? मतलब भारत का सबसे लंबा नेशनल हाईवे कौन सा है? ठीक है, एनएच की फुल फॉर्म होती है नेशनल हाईवे। तो ऑप्शन है आपके N H one, N H ten, N H seven, ये इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर होगा आपका Option C N H seven. जी हाँ दोस्तों, भारत का सबसे लंबा नेशनल हाईवे यानी कि राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच सेवन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, भारत में सबसे बड़ी तेल शोधनशाला कहाँ पर स्थित है? भारत में सबसे बड़ी तेल शोधनशाला कहाँ पर स्थित है? ऑप्शंस हैं Jamnagar, Barauni, Koyali and option D है आपका इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर है ऑप्शन ए जामनगर। जी हाँ दोस्तों, भारत में सबसे बड़ी जो तेल शोधनशाला है वो जामनगर में स्थित है। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ फाइल को डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे Telegram channel ShivaOnlineClasses और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले एक रिक्वेस्ट और होगी दोस्तों कि अगर आपने अभी तक वीडियो को शुरू मतलब स्टार्ट वो लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, वन ऊर्जा के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? ऑप्शन हैं आपके ऑप्शन ए पांचवा स्थान, ऑप्शन बी दूसरा स्थान, ऑप्शन सी चौथा स्थान एंड ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर होगा ऑप्शन ए पांचवा स्थान। जी हाँ दोस्तों, भारत का वन ऊर्जा के उत्पादन में विश्व में पांचवा स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, बुक्सा बाघ परियोजना भारत के किस राज्य में स्थित है? बुक्सा बाघ परियोजना भारत के किस राज्य में स्थित है? ऑप्शंस हैं option A Karnataka, option B Tamil Nadu, option C Bihar and option D Paschim Bengal. तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर है option D Paschim Bengal. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर एट, वह प्रथम राष्ट्रीय पार्क कौन सा है जिसे भारत में सर्वप्रथम स्थापित किया गया था? ऑप्शन हैं आपके option A Periyar national park, option B Bandipur national park, option C Corbett national park and option D इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर है option C Corbett national park. Question number nine है, भारतीय गेंडे कहाँ पाए जाते हैं? भारतीय गेंडे कहाँ पाए जाते हैं? ऑप्शन है आपके काजीरंगा अभ्यारण्य में, ऑप्शन बी गिर वन अभ्यारण्य में, ऑप्शन सी कान्हा राष्ट्रीय उद्यान में एंड ऑप्शन डी होगा आपका इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए काजीरंगा अभ्यारण्य में। तो दोस्तों काजीरंगा अभ्यारण्य जो है वो आसाम में स्थित है और यहाँ पर भारतीय गेंडे पाए जाते हैं। तो दोस्तों अगर आपके लिए अभ्यारण्य और ये नेशनल पार्क से संबंधित वीडियो देखना है तो वो वीडियो भी मैं बना चुका हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। उसमें मैंने भारत के सभी मेन मेन जो अभ्यारण्य और जो नेशनल पार्क हैं उनके लिए मैंने लिया गया है, तो उसके बारे में भी मैंने काफ़ी ज़्यादा डिटेल में बताया है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप उस वीडियो को भी जाकर चैनल पर विजिट करके देख लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, जून से सितंबर के बीच भारत में कौन सी ऋतु रहती है? जून से सितंबर के बीच भारत में कौन सी ऋतु रहती है? ऑप्शंस हैं वर्षा ऋतु, ऑप्शन बी ग्रीष्म ऋतु, ऑप्शन सी शीत ऋतु एंड ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर टेन का सही आंसर होगा ऑप्शन ए वर्षा ऋतु। तो ये थे हमारे आज के दस क्वेश्चंस। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और हमारे YouTube Channel को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि दोस्तों मैं अपने चैनल पर आपके लिए डिफेंस के जो रिटन एग्जाम्स होते हैं, चाहे वो कोई सी भी फोर्स सही, केवल उन्हीं की वीडियोस लेकर आता हूं। तो ऐसा चैनल आपके लिए YouTube पे कहीं पर भी नहीं मिलेगा जो केवल डिफेंस की तैयारी कराता हो। तो चलिए दोस्तों, कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।